इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी इसरो के पूर्व वैज्ञानिक नंबी नारायणन ने उन आलोचकों को करारा जवाब दिया है जिन्होंने उनके जीवन पर बनी film rocketry the Nambi effect में दिखाई गई उनकी हिंदू पहचान को टारगेट किया था। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें नंबी नारायणन को अपनी बात समझाते हुए और ये पूछते हुए देखा जा सकता है कि क्या हिंदू होना पाप है। वीडियो में नंबी नारायणन कहते हैं, ये कभी-कभी मजाक लगता है। किसी ने एक रिव्यू लिखा जिसमें उसने कहा कि नंबी नारायणन को हिंदू दिखाया गया है, नंबी नारायणन कुछ उत्सव कर रहे हैं, सुप्रभातम का पाठ कर रहे हैं और वो भी बाकी तमाम चीजें कर रहे हैं जो एक ब्राह्मण करता है, वो एक हिंदू हैं, हिंदुत्व दिखाया जा रहा है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि मैं हिंदू हूं, मेरा मतलब है कि मुझे ये कहने में कोई शर्म नहीं है, क्या हिंदू होना शर्म की बात है? ये सवाल नंबी नारायणन पूछ रहे हैं जो उनके किरदार की या किरदार को हिंदू दिखाए जाने की आलोचना कर रहे हैं उन लोगों से। नंबी नारायणन आगे कह रहे हैं कि वो हिंदू हैं और इसलिए फिल्म में भी उन्हें हिंदू दिखाया गया है, उन्हें मुसलमान या ईसाई नहीं दिखाया जा सकता था। उन्होंने आगे ये भी कहा कि वो ब्राह्मण नहीं थे और अगर वो थे भी तो लोग उन्हें ब्राह्मण को क्यों काटना चाहेंगे। नंबी नारायणन ने कहा, क्या ब्राह्मण होना पाप है? मैं ब्राह्मण नहीं हूं, ये एक अलग सवाल है। अगर कोई ब्राह्मण सहयोगी है तो क्या आप उसे छोटा मानेंगे? ऐसे कितने ही ब्राह्मण हैं जिन्होंने देश के लिए अपनी जिंदगी दे दी, सिर्फ एक नहीं, मैं आपको पूरी लिस्ट दे सकता हूं। इसीलिए बात सिर्फ इतनी है कि हम बेवजह ही मुद्दे को बढ़ावा दे रहे हैं। अपनी नौकरी के वक्त गलत तरीके से हटाए गए नंबी नारायणन ने कहा कि उनका किसी भी पार्टी के साथ कोई संबंध नहीं है। अगर कोई राजनीति के लिए उनका नाम उछाल रहा है तो उसे ऐसा नहीं करना चाहिए। नंबी ने यह कहा कि उन्हें पीएम नरेंद्र मोदी और केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन दोनों से तारीफ मिली है और दोनों की राजनीति अलग-अलग है। इन दिनों नंबी नारायणन का नाम काफी चर्चाओं में बना हुआ है, लेकिन क्या आप जानते हैं नंबी नारायणन कौन है, जिन पर पाकिस्तान के लिए जासूसी करने तक का आरोप लगा था और बाद में यही नंबी देश के लिए मिसाल बने। उनके जीवन से जुड़ी इन्हीं कहानियों पर एक film rocketry the Nambi effect बनी है। आपको हम बताते हैं नंबी नारायणन के जीवन से जुड़ी रोचक बातों के बारे में भी। नंबी नारायणन का जन्म केरल राज्य के गांव नागरकोइल में हुआ था। उन्होंने इसरो में बतौर क्रायोजेनिक डिवीजन अधिकारी काम किया। उन्हें आज एक सैटेलाइट वैज्ञानिक के रूप में जाना जाता है। एक मध्यम वर्गीय परिवार में जन्मे एस नंबी नारायणन को पढ़ने का काफी शौक था। उन्होंने शिक्षा को अहमियत दी और तिरुवनंतपुरम के कॉलेज से एमटेक किया। पढ़ाई करने के बाद उन्होंने देश के लिए कुछ करने का विचार बनाया। नंबी नारायणन ने भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो में आवेदन किया और उनका आवेदन स्वीकार भी कर लिया गया। इसके बाद उन्होंने कई खोजें की। एक समय आया जब उनके जीवन में अंधेरा छा गया। भ्रष्टाचार और जासूसी के आरोप लगाकर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। हालांकि बाद में उन्हें रिहा कर दिया गया। ये घटना साल उन्नीस की है, जब नारायणन पर दो अधिकारियों ने आरोप लगाए थे कि वो रॉकेट और उपग्रह से संबंधित गोपनीय जानकारियां भारत के बाहर भेजते हैं। जिस लॉन्च के समय उन पर आरोप लगा था उसको उड़ान परीक्षण डेटा के नाम से जाना जाता है। नंबी नारायणन पर जो भी आरोप लगे वो सीबीआई की जांच में गलत साबित हुए। सीबीआई ने कहा था कि भारत की स्पेस एजेंसी के प्रोग्रामों को नष्ट करने के लिए उन पर झूठे आरोप लगाए गए थे। अगर कुछ लोगों की माने तो कहा जाता है कि उन्होंने किसी बड़े ऑफर को ठुकरा दिया था, जिसके बाद अमेरिका के इशारे पर उन्हें फंसाया गया था। साल उन्नीस सौ छियानवे में केरल की अदालत ने उन्हें निर्दोष साबित कर रिहा कर दिया था। नंबी नारायणन के जीवन में कई उतार चढ़ाव आए, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और वो अपने काम में लगे रहे। नंबी को अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा ने भी काम करने के लिए ऑफर दिया था और वो कुछ हद तक राजी भी हो गए थे। बाद में कुछ कारणों से वो नासा के साथ काम नहीं कर पाए। nambi narayanan को उनकी खोज की वजह से भारत सरकार की ओर से पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। nambi narayanan का जीवन बड़ा रोचक रहा, इसलिए आर. माधवन उनके जीवन पर आधारित फिल्म में आपको दिखाई दिए। इस फिल्म का लेखन, निर्माण और निर्देशन आर. माधवन ने ही किया। हाल ही में film rocketry the Nambi effect को काफी लोगों ने पसंद भी किया है, जिसमें नंबी की इसी पूरी जिंदगी को दिखाया गया है। नंबी के जीवन पर आधारित इस फिल्म को काफी लोगों ने पसंद किया। इसका प्रीमियर फ्रांस में हुए कान फेस्टिवल में भी होगा।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।